नमस्कार मैं हूं रीमा सिंग और आप देख रहे हैं मेरे साथ नेशन वन जरा सोचिए कि आप घर पर बैटे हैं और एकदम से धमाके की आवाज आती है जिसकी वज़े से आपके घर की जो शीशे होते हैं वो चटकने लगते हैं जोर-जोर से हिलने लगते हैं तो आप खबरा जाएंगे लेकिन इसके पीछे की आकर वज़ा क्या है क्यूं हुआ ऐसा और कहा हुआ इसके लिए देखी हमारी ये खास रिपोर्ट देहरदूर में अचानक अजीबों गरीब आवाज आती है और लोगों के घरों की खिड़किया तूट जाती है इस घटना के बाद शहर में लाकों लोग सहम कर घरों से बाहर आ जाते हैं बाट में इसकी वज़ा पता चलती है ये घटना सौनिक बूम की वज़ा से हुई थ दरसल सौनिक बूम वो ध्वनी है जो वायू यानो के काफी तेज गती से चलने की वज़ा से पैदा होती है जिससे ऐसा लगता है कि जमीन में कोई धमाका हुआ हो विसफोर्ट ध्वनी यानी सौनिक बूम की अवास सुनकर सोवा दुपहर को दहरादून के लोगों को चौका देने वाली जोरदार विसफोर्ट ध्वनी वायू सेना के लडाकु विमान से आई जिसे सौनिक बूम भी कहा जा रहा है आपको बता दें कि वायू सेना अपने लडाकु विमानों और अन्य उपकरणों का परिक्षन करते हुए अपना गगन शक्ती अभियास कर रही थी जिससे सौनिक भूम की आवास निकली जिससे धमाके जैसा फील हुआ और लोग आवास सुन कर घबरा गए आपको बता दें कि इससे पहले दोपहर डेड़ बजे के आसपास विसफोज जैसी आवास ने देहरादून के निवासियों में देहशत पैदा कर दी शहर की पुलिस ने कहा कि शहर के एक बड़े इलाके में जोरदार विसफोज की आवास सुनाई दी जिससे घबराए निवासियों ने बड़ी संख्या में आसपास के पुलिस स्टेशनों को फून किया राज़दानी देहरादून के कई इलाकों से धमागों की आवास सुनाई देने से लोग सहम गए थे एक के बाद एक देहरादून के कई छेतरों में धमाकों की आवास आने की खबर तेजी से फैली तो पुलिस फ्रशासन भी अलट हो गया टीम में मौके के लिए रवाना हुई आपको बता दें कि ये घटना कल की बताई जा रही है धमाकों की आवास की खबर तेजी से फैलने पर एस एस पी अचैसिंग ने क्या कुछ कहा चलिए सुनाते हैं आपको अज देरा दूर के कंट्रोल रूम में लगतार पबलिक के अचानक से कॉल सानी लगी और उन तेज धमाके के आवास सुनी है खास कर ये दमाके के आवाज हमारे केंट एरिया और आयमे जहां सी तो वहां से ज्यादा कॉल सी लेकिन दूर दूर तक कॉल सानी लगी जो करीब 15-20 किलो मेटर के एरिया को कवर कर रहे थी तो पता चला कि हवा में कहीं उनके द्वारा एक तेज साउंड की आवाज आई हो जिससे उनके खिड़की दरवाजे हिल गया कहीं बहुत जादा वाज से अभी तक जो भी वेरिफिकेशन हमने डिफरेंट एजेंसी से किया तो कहीं भी ग्राउंड लेवल पर कहीं भी कोई अभी प्रकाश मने आई है लेकिन जो अभी तक प्रात्मिक दिस्टी से लगता है कि जब एरफोर्स या ऐसे कोई एक साइस करती तो जो सुपरसॉनिक प्लेन होते हैं जो सुपरसॉनिक उसकी बूम की आवाज होती है वह वाज इतनी तेज हवाम में कि कभी-कभी जो है इस अभी तक हमें जानकारी मिल पाई है वीरो रिपोर्ट नेशन वन